क्या होगा अगर हमारा सूरज मर जाए या गायब हो जाए कि इससे हमारी प्रिथवी पर कोई फर्क परेगा हमारा सूरज जो कि आज के समय में 10 अरब साल पुडाना है और ये आज से और 5 अरब साल तक ऐसा ही रहेगा लेकिन उसके बाल हमारा सूरज अपने लाइफ साइकल क के आखरी स्टेज पे होगा और एक बरा रेड जाइंट स्टार का रूप ले लेगा हमारे सूरज के इतने बरे हो जाने पर करीबी प्लैनेट्स जैसे मर्कुरी वीनस और यहां तक की प्रिथवी भी इसके अंदर समा जाएगी और फिर अंत में सूरज अपने सबसे विशाल रूप में आ जाएगा जो कि आज की सूरज की मुकाबले सौ से लेकर हजार गुना तक जादा होगा लेकिन इसके बाद सूरज वापिस सिकुडने लगेगा और एक वाइट डौर्फ बन जाएगा अगर आप सोच रहे हैं कि इस सब के दोरान हम इंसानों का क्या होगा तो मत कीजे क्योंकि तब तक हम किसी दूसरे सोलर सिस्टम में रह रहे होंगे और वहां से हम अपनी पित्वी के अंत को देख रहे होंगे जिसने हमें जन्म दिया तो चलिए इस हैरत नंगेज घटरा को और डिटेल में जानते हैं आज से लगबग पांच अरब साल बाद सूर काफी जादा ब्राइट भी हो जाएगा सूरज के इतने बरे हो जाने के कारण पित्वी पर गर्मी काफी जादा बढ़ जाएगी और समुद्र नदिया तालाव ये सब पूरी तरह से सूख जाएंगे अंटार्टिका में मौजूद ग्लेशियर पूरी तरह से पिघल जाए पित्वी का सर्फिस टंपरेचर 100 डिग्री से बी जादा हो जाएगा लाइफ फॉर्म की बात करें तो सारे जानवर इस समय पानी की कमी के वज़े से मर चुके होंगे वो ही जीव जो की पित्वी के अंदर रहते हैं जैसे अर्थ वर्म वो इस समय भी जिंदा होंगे और फ रेड जाइंट नहीं बनेंगे उनके मरने की प्रक्रिया हमारे सूरच से काफी अलग होगी रेड ड्वाफ स्टार जो की हमारे सूरच से काफी छोटे होते हैं ये सूरच काफी लंबे समय तक जिंदा रहते हैं लेकिन जब इनका सारा फ्यूल खत्म हो जाता है तब ये रे डवाब स्टार जब अपने लाइफ के आखरी स्टेज पे होते हैं तब ये अपने अंदर सिकुरने लगते हैं और काफी सारा मास एक छोटे से जगा पे केंदर्थ हो जाता है जिसकी वज़े से इसका कोर का प्रेशर हद से जादा बढ़ जाता है और फिर एक सर्टेन पॉइ जंकर होते हैं कि इसका सौक वेव और रेडियेशन कई लाइटियर्स तक मैसूस किया जा सकता है तो दोस्तो आपकी क्या राय है सूरज के देथ के बारे में हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आपको सूरज के बारे में और जानना है तो इस वीड वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए